तो दोस्तों आज है 12 अक्टूबर 2021 और आज मैं आपके लिए एक ऐसा धमाकेदार शेयर लेके आया हूं जो आपको बहुत ही कम समय में बहुत ज़्यादा रिटर्न देने वाला है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं इंडिया का सबसे भरोसेमंद कंपनी टाटा पावर। दोस्तों आज सुबह से ही टाटा पावर के ऊपर जो अच्छे अच्छे न्यूज़ आ रहे हैं हम उन न्यूज़ को थोड़ा सा कवर करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करेंगे। फिर अंत में दोस्तों हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ले चलूँगा आपको क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं इकोनॉमिक्स टाइम्स के वेबसाइट पे, ठीक है। तो टाटा पावर के ऊपर जो न्यूज़ आ रहा है तो हम उसको न्यूज़ को थोड़ा सा कवर करते हैं। Punjab has to agree to take electricity from Tata Power's imported coal based power plant at Mundra in Gujarat for one week on an actual fuel cost basis. Gujarat and Maharashtra, the other beneficiary state of the project, are also expected to follow suit as electricity from the plant is expected to cost 5.5 rupees per unit against a average price of 16 per unit on the power exchange. तो दोस्तों इसका बाकी का न्यूज़ बहुत ही लंबा है, आप अगर इस न्यूज़ को पढ़ना चाहेंगे तो वीडियो एक घंटा हो जाएगा। तो एक और न्यूज़ आया हुआ है, मैं उसको भी थोड़ा सा नज़र डालना चाहूँगा। तो अभी मैं ले चलूँगा आपको the Hindu business line dot com के वेबसाइट पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक्चुअली ये न्यूज़ जो है, ये न्यूज़ आपका छः पाँच अक्टूबर को आया हुआ है और अभी अभी जो हमने रिसेंटली न्यूज़ पढ़ा है वो न्यूज़ मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। वो न्यूज़ आया हुआ है अभी अभी आज के दिन सुबह छः बजे के टाइम पे, आप यहाँ पे देख सकते हो। Last updated October twelve two thousand twenty one six thirty two A M, ठीक है। तो हम उस न्यूज़ को पढ़ लेते हैं। हालांकि ये थोड़ा न्यूज़ थोड़ा सा पुराना है, चार पाँच दिन हो चुका है इस न्यूज़ को पब्लिश होकर, फिर भी ये काम का न्यूज़ है, हमें इस न्यूज़ को न्यूज़, न्यूज़ पर नज़र रखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। The cooperative aims to create a regular AC charging network and a DC fast charging network, ठीक है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। Leading two and three wheeler maker TVS motor company has signed up signed up a strategic partnership with Tata Power for comprehensive implementation of electricity vehicle charging infrastructure across India and deploy solar power technologist and TVS motor locations. तो टीवीएस मोटर्स के सारे लोकेशंस पे ये पावर जो चार्जिंग का सिस्टम है वो उसका भी काम शुरू कर दिया है टाटा पावर्स ने। ये बहुत ही अच्छा न्यूज़ आ रहा है। थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। The partnership aims to create a large dedicated electric two wheeler charging infrastructure to accelerate electricity mobility. तो दोस्तों ये न्यूज़ भी अच्छी न्यूज़ है और इन सारी न्यूज़ेस का हमारे टाटा पावर्स की कंपनी के शेयर पर क्या असर पड़ा है ये हम यहाँ पे थोड़ा सा देखेंगे।
तो इससे पहले भी जो टाटा पावर्स हमारे देश की ग्रोथ के लिए इतना बड़ा मतलब काम कर रहा है, तो आप समझ सकते हो इससे टाटा टाटा पावर्स के अलावा बाकी पावर सेक्टर पर इस न्यूज़ेस का क्या असर हो रहा है ये आप जानते हो, ठीक है, आप समझ चुके हो। और टाटा पावर के सॉरी पावर सेक्टर किस तेज़ी से आगे बढ़ रहा है ये भी आप अंदाज़ा लगा चुके हो। तो हम आ चुके हैं अभी टाटा पा, पावर कंपनी के शेयर का chart perton पे। तो ठीक है, ये कल की डेट में आपको साढ़े आठ परसेंट के आसपास का शानदार रिटर्न देता नज़र आया। अगर हम इसका पूरा वीकली chart perton पढ़े दोस्तों, तो इस हफ्ते में ये कंपनी ऑन एन एवरेज चलते चलते आपको दस परसेंट का साढ़े दस परसेंट का शानदार रिटर्न दिया। बट आपको इसका chart perton का इशारा समझना है। छः एक महीने में देखा जाए दोस्तों तो ये कंपनी पूरा बुलिश मोड में चल रहा है, फोर्टी सिक्स परसेंट का शानदार रिटर्न। छः महीने में अगर देखा जाए तो ये कंपनी आपको इस तरह से चलते चलते आपको यहाँ पे जो chart perton बनाया है वो बहुत ही शानदार है। एक सौ सात परसेंट का शानदार रिटर्न पूरे साल का अगर देखें दोस्तों, पूरे साल में भी आपको chart perton ऑलमोस्ट सेम दिखेगा, ठीक है, पूरे साल का chart perton सेम दिखेगा। यहाँ पे जो अच्छी न्यूज़, जो अच्छी ब्रेकआउट दिया है उसका बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स को इंतज़ार रहता है। तो दोस्तों टाटा पावर आपको पता है इंडिया का सबसे भरोसेमंद कंपनी है, लेकिन क्या इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए? तो मेरी राय से अगर आप थोड़ा बहुत निवेश करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन आपको पूरा स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा ताकि कल को अगर किसी कारण से कंपनी का शेयर नीचे गिर जाए तो आपका ज़्यादा नुकसान ना हो, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को अंत करने से पहले आपको एक बार फिर बताना चाहूँगा, आप किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट कीजिएगा तो अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा, कंपनी का फंडामेंटल को समझिए, उसकी एनालाइज कीजिए उसे, उसके बाद दोस्तों किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए और स्टॉप लॉस के साथ, ताकि कल को कंपनी नीचे आए तो आपका ज़्यादा नुकसान ना हो। दोस्तों हमारी जानकारी आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले video में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।